पिछले दिनों हरियाणा और जम्मू कश्मीर में विधानसभा के चुनाव हुए। इस चुनाव में जो परिणाम आए उन्होंने एक बात तो तय कर दी है कि अभी भी भारत में हिंदुओं को बांटने की कोई हिम्मत नहीं कर पाया है। वर्तमान नेतृत्व की पॉलिटिक्स का एक अलग अंदाज है और ये आज का नहीं, बहुत पुराना हिसाब है कि सामने जब कुछ सवाल खड़े हो जाएं, कुछ चुनौतियां खड़ी हो जाएं, तो फिर सिर झुकाओ और अपने काम से जवाब दो। इसीलिए rahul gandhi और नरेंद्र मोदी के बीच का फ़र्क सिर्फ इतना ही है कि एक काम की बदौलत बने हैं और दूसरे नाम की बदौलत, सरनेम की बदौलत। और एक बार फिर से नरेंद्र मोदी ने साबित कर दिया कि इस देश की गरीब जनता तमाम शोर के बावजूद नामदार को नहीं कामदार को चुनती है। हरियाणा और जम्मू कश्मीर इसका सबसे बड़ा उदाहरण है, क्योंकि हरियाणा और जम्मू में सिर्फ चुनाव के नतीजे नहीं आए बल्कि ऐतिहासिक नतीजे आए हैं। जनता का जवाब आया है, हिंदुओं का जवाब आया है। rahul gandhi और उनका इकोसिस्टम सिर्फ माहौल बनाने में फुल एक्सपर्ट है, लेकिन ज़मीन पर बात करने की बात करें तो ये लोग सन्नाटे में चले जाते हैं। लोकसभा चुनाव में कुछ सीटें कम क्या हुई BJP की, इंडी गठबंधन को ने जो माहौल बनाया कि अब तो modi magic खत्म हो गया, नरेंद्र मोदी कमजोर हो गए, उनका जलवा नहीं रहा, मोदी का चेहरा उतर गया है, उनके कंधे झुक गए हैं। आपको याद होगा rahul gandhi कैसा बोलते थे मंचों से कि मैंने मोदी की हवा निकाल दी।
चुनाव से पहले प्रधानमंत्री यूं भाषण देते थे, देखा आपने? मैं आपको बता रहा हूं, आप, आप, आप गलतफहमी में मत हो। congress पार्टी के कार्यकर्ता ने, मैं बता रहा हूं आपको, congress पार्टी के कार्यकर्ता ने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री से कॉन्स्टिट्यूशन पर ऐसे ये करवा दिया। ये आपकी then है, आपका काम है।
इतना सब सुनने के बावजूद नरेंद्र मोदी पिछले चार महीनों से सब कुछ देख रहे थे, सुनते रहे, लेकिन उन्होंने सोशल मीडिया पर इकोसिस्टम का जवाब देने के बजाय चुनाव के नतीजों से ऐसा जवाब दिया जिसका शोर आज हर ओर है। और यही मोदी और संघ का स्टाइल है, काम ज़्यादा शोर कम। और इसीलिए rahul gandhi और congress को हरियाणा की जनता ने नरेंद्र मोदी की ओर से जवाब दिया। सबसे ज़्यादा करंट rahul gandhi को ही लगा होगा, क्योंकि rahul gandhi कह रहे थे कि उन्होंने pm modi का कॉन्फिडेंस तोड़ दिया है, लेकिन जनता ने rahul gandhi से ज़्यादा pm modi के नाम पर, उनके काम पर, उनके कॉन्फिडेंस पर विश्वास जताया। राहुल कह रहे थे पीएम के कंधे झुका दिए हैं, जवाब दे दिया जनता ने कि मुंह लटकाने का टाइम तो congress का है। rahul gandhi कह रहे थे कि हरियाणा में congress की आंधी आ रही है, हरियाणा की जनता ने आंधी को आधी सीटें भी नहीं दी।
modi magic क्या होता है ये हरियाणा की जनता ने बता दिया, क्योंकि हरियाणा वो राज्य है जहां pm modi जब 2014 में सत्ता में आए थे तो विधानसभा चुनाव में पहली जीत हरियाणा में ही मिली थी। 2014 में BJP को हरियाणा में सैंतालीस सीटें मिली थी और पहली बार हरियाणा में BJP की सरकार तब बनी थी। 10 साल बाद 2024 में BJP को 48 सीटें मिली और तीसरी बार सरकार बनाई है BJP ने। और ये कोई और पार्टी हरियाणा में नहीं कर पाई। सोचिए, रिपीट ही नहीं कर पाती हैं पार्टियां, फिर BJP ने तो तीन बार जीत हासिल की। 10 साल के बाद भी एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद 2014 के मुकाबले में ज़्यादा सीटें लाना, तीसरी बार सरकार बना लेना, ये modi magic ही है, जिसे कम आंकने की भूल congress को भारी पड़ी। हरियाणा में 2014 से पहले BJP चौथे नंबर की पार्टी हुआ करती थी। 2014 में BJP को पहली बार सत्ता मिली। अब लगातार तीसरी बार सरकार बना लेना कोई मामूली बात नहीं है। हरियाणा की जीत इसलिए भी बड़ी हो गई क्योंकि चार महीने पहले ही लोकसभा चुनाव में BJP को बड़ा झटका लगा था। हरियाणा की 10 में से 5 लोकसभा सीटें congress ने जीत ली थी और लोग कहने लगे थे कि BJP खत्म हो गई हरियाणा में। congress जो माहौल बना रही थी वो modi magic के आगे नहीं चला, वरना congress का अगर याद करें तो क्या-क्या माहौल नहीं बनाया उन्होंने। जाति जनगणना का वादा भी हरियाणा में congress के काम नहीं आया, किसानों को भड़काने का मुद्दा भी नहीं चला, किसानों को एमएसपी की गारंटी वाला कार्ड भी congress के लिए कोई रामबाण नहीं बन पाया, जवानों को भड़काने का मुद्दा भी नहीं चला। जबकि rahul gandhi अग्निवीर के मामले को बड़े जोर शोर से उठा रहे थे, अडानी अंबानी का मुद्दा भी उठाया, वो भी फेल हो गया, पहलवानों को भड़काने का मुद्दा भी बेअसर हो गया। इन सभी चुनौतियों को पार करते हुए BJP ने एक बड़ी लकीर खींच दी। ये रिजल्ट एक दिन में नहीं आए हैं, इसके पीछे मेहनत और नीति है, सोची समझी इलेक्शन स्ट्रेटजीज हैं। अगर आप देखेंगे, नरेंद्र मोदी ने हरियाणा में ज़्यादा चुनाव रैली नहीं की, सिर्फ चार रैली की थी। लेकिन अगर ग्राउंड लेवल पर ज़्यादा जोर रहा, चुनाव से छः महीने पहले हरियाणा का सीएम बदल दिया, मनोहर लाल की जगह नायब सिंह सैनी को नया सीएम बना दिया। हरियाणा के लिए BJP ने ऐसी टीम बनाई जो चुपचाप जमीनी स्तर पर काम करती रही। congress के बनाए माहौल के उलट बूथ मैनेजमेंट पर काम हुआ। इस बात का ध्यान रखा गया कि हरियाणा के जिस इलाके में जो नेता ज़्यादा प्रभावी है उसे उसी के इलाके में पूरा जोर लगाने के लिए कहा गया। congress ने जाट वोटों पर पूरा जोर लगाया, BJP ने स्थानीय मुद्दों पर फोकस किया। अब लोगों को ढेर सारी उम्मीदें हैं तीसरी बार भी इस डबल इंजन वाली सरकार से। देखते हैं क्या कुछ होने वाला है।